अस्सलाम वालेकुम सभी भाइयों को, मैं हूं शफ़ी Bengaluru से, जैसे हर बार बताता हूं। नमस्कार, वणक्कम, सत श्री अकाल। तो आज आज वीडियो क्या होने वाला है, तो वीडियो प्रोडक्ट का कुछ नहीं है, बस एक रॉड रॉड जो baitcasting में baitcasting में खासकर सॉल्ट आर्मर जो हेवी गेम के लिए इस्तेमाल होता है और हाई शॉट जो हेवी शॉट्स मारते हैं उनके लिए इस्तेमाल होता है। प्लस जो लिफ्टिंग करके स्पॉट्स, ऐसे थोड़े स्पॉट्स होते हैं जहाँ पे हम वो खींच के निकाल नहीं सकते, वहाँ से उसको लिफ्ट करके लिफ्ट करके निकालना होता है, तो वैसे स्पॉट्स के लिए वो वाला रॉड बेहतरीन है। और सातों सात सातों सात फर्स्ट जो मैं यहाँ पे लिफ्टिंग बता रहा हूँ उसमें थोड़ा पूरा डिटेल दूंगा, रॉड के बारे में, रील के बारे में और थंब लाइन के बारे में, जो हम ड्रैग कैपेसिटी मेंटेन करना है वो वाला। आपको फर्स्ट लिफ्टिंग वीडियो में इतने सारे कुछ पॉइंट्स जो मैं सीख कर हूँ वो आपसे मैं शेयर करना करता हूँ और उससे शायद बहुत सारे लोगों को फ़ायदा भी होगा, बहुत सारे लोगों को पता भी चलेगा। और जो मेरे प्रो एंगलर्स हैं बस आप लोग देखते रहिए, ये बस वीडियो जो है बिगनर्स के लिए है। और उसके बाद एक रॉड एक रॉड ऐसा है जो लॉन्ग कास्टिंग का बहुत लोग क्वेश्चंस करते हैं, तो ये दोनों रॉड में क्या डिफरेंस है, क्यों लॉन्ग कास्ट वो नहीं करता है, क्यों ये करता है, और इसमें frog settings, lure settings plus drag setting बहुत सारे हैं, बहुत सारे फ़ायदे नुकसान सब मैं आज आपको बता के देने वाला हूँ। तो इसे आप क्या करना है, थोड़ा वीडियो गौर से देखना है। तो वीडियो गौर से देखना है क्योंकि बार बार ये वीडियो नहीं बनते। आपको बहुत सारे videos हैं, बहुत सारे लोग बनाए हैं, तो हर किसी का एक टेक्निक होता है। तो आपका टेक्निक मेरे पास नहीं है, मेरा टेक्निक आपके पास नहीं है, जो उसके पास है वो उसके पास नहीं है। तो ये सबसे फ़ायदा है जो हम देख के एक से एक सीखना है। हर किसी से एक टेक्निक, एक पॉइंट हमें मिलता है, शायद मेरे से एक पॉइंट आपको मिल सकता है, तो ये फ़ायदेमंद है। तो इसे क्या करना है, हमें पूरा वीडियो देखना है, कुछ लॉस नहीं है, फ़ायदेमंद है। ऐसे बेकार चीज़ तो बता के नहीं देता हूँ, जो जानता नहीं है उसके बारे में बात भी नहीं करता हूँ मैं, जो जानता हूँ उसी के बारे में बताता हूँ। तो जितना मुझे पता है मैं आप लोगों से शेयर करता हूँ। देखते हैं आज का वीडियो क्या होने वाला है। और साथों साथ Deadlift का भी मैं बताने वाला हूँ। तो <clears throat> Deadlift Deadlift आज क्यों सॉल्ट आर्मर में बता रहा हूँ, तो इससे भी बहुत कुछ है सॉल्ट आर्मर का। तो यहाँ पे देख सकते हैं lucana salt armour, ये एक बहुत हेवी रॉड है। हेवी रॉड मीन्स क्योंकि इसका कास्टिंग वेट कास्टिंग वेट और <clears throat> लाइन रेटिंग ये सब आप चेक कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं ये खासकर बना है रॉड सॉल्ट आर्मर सॉल्ट फिशिंग के लिए, जो बाइट कास्टिंग रील्स यूज़ करते हैं और ड्रम रील, बहुत लोग ड्रम रील यूज़ करते हैं, जो ड्रम रील हमारे कलकत्ता में जो नॉर्मल चाइनीज़ ब्रांड्स में मिलते हैं वो वाले आप लोग भी इसको ले सकते हैं। और बाकी जो ड्रम रील जो सॉल्ट वाटर फिशिंग के आते हैं मल्टीप्लेयर रील्स वो वगैरह, और ख़ासकर ये रॉड बना गया, बनाया गया उसी के लिए, लेकिन ज़्यादातर हमारे सॉल्ट वाटर एंगलर्स बहुत कम यूज़ करते हैं इसको। बाकी स्नेकहेड एंगलर्स वो तो हर कोई भी लेके एक शौक़ में रखता है या तो कुछ उनके टेक्निक से हिसाब से लेके रखते हैं। लेकिन ये रॉड, ये रॉड इतना मजबूत है, इतना मजबूत है, इस पे मैं 10 किलो भी लिफ्टिंग करूँगा, 10 किलो भी करूँगा तो कुछ नहीं होगा। बस मैं अभी टेस्टिंग के लिए सिर्फ 4 किलो करूँगा, क्योंकि ये लाइन शायद रुक नहीं पाएगा ये डेडलिफ्ट के लिए, क्योंकि मेरा स्टोर भी छोटा है, कट हुआ या तो कुछ फॉल्ट्स हुआ तो वो रिस्क मैं नहीं लेना चाहता हूँ। बाकी सिर्फ 4 किलो डेडलिफ्ट मैं बताता हूँ। डेडलिफ्ट बताने की वजह बहुत लोग पूछते हैं रॉड्स पे डेडलिफ्ट, रॉड्स पे डेडलिफ्ट बताइए बोल के। एक्चुअली क्या है, थोड़े रॉड्स ऐसे हैं जो डेडलिफ्ट हम कर सकते हैं, वो हमें पता रहता है, हम उस पर कर पाएंगे तभी जाके हम करते हैं। अभी ये रॉड पे आप बोलेंगे कि 5 किलो डेडलिफ्ट करके बताइए, तो मैं ये रॉड के ऊपर बोलता हूँ 1 किलो भी अगर मैं डेडलिफ्ट करूँगा तो रॉड टूटेगा, क्योंकि ये सब लाइट वेट रॉड्स होते हैं जो <clears throat> लाइट वेट रॉड्स, और ये हेवी हेवी रॉड है, उसीलिए रॉड्स के ऊपर देता है heavy action, medium action, medium heavy और फास्ट एक्शन। ये बहुत सारे हैं, एक्स बहुत सारे हैं जो खासकर पहले ही रॉड्स पे दे दिया जाता है ताकि आप लोग उसको देख के खरीद सके। तो ये आता है हेवी एक्शन, तो उसीलिए मैं बता रहा हूँ हेवी एक्शन में आप लोग कर सकते हैं, डेडलिफ्ट वगैरह कुछ भी कीजिए कर सकते हैं, क्योंकि इसमें कॉस्टिंग वेट दिया है 80 ग्राम, 80 ग्राम से 400 ग्राम, 400 ग्राम कॉस्टिंग वेट आप खुद आ, ये कर सकते हैं कितना कॉस्टिंग वेट दिया है, क्योंकि खासकर 400 ग्राम के रॉड्स खासकर आते हैं ज़्यादातर पॉपिंग रॉड्स पे। तो बाइट कास्टिंग जितना मुझे पता है, मैं यहाँ पे 400 ग्राम तक कास्टिंग वेट वाला बाइट कास्टिंग ये एक ही रॉड देखा हूँ, बाकी रॉड्स मेरे पास अभी तक जितने भी आए अभी तक नहीं देखा हूँ, शायद होंगे लेकिन मेरे पास नहीं आए, तो मैं इतना ही बोल सकता हूँ। और हेवी एक्शन रॉड है, और बाइट कास्टिंग मैं इसलिए रेफर कर रहा हूँ क्योंकि बहुत लोग वो <clears throat> बिग गेम के लिए बाइट कास्टिंग रॉड्स मांगते हैं, तो आप लोग इसको ले सकते हैं। बाकी इसका टिप, टिप जो है देखिए यहाँ पे आ, बहुत हार्ड आता है, <laughs> बहुत हार्ड टिप आता है। तो इसके क्या फ़ायदे नुकसान है, इसका आप फ्रॉग, फ्रॉग स्पून वगैरह सब खेल सकते हैं, लेकिन कॉस्टिंग डिस्टेंस थोड़ा कम जाएगा। समझ जाइए अभी 30 मीटर आप कॉस्टिंग कर रहे हैं, 30 मीटर मैक्स, तो उसमें से ट्वेंटी मीटर ही आपका कॉस्ट जाएगा ये रॉड पे, क्योंकि वो रॉड का टिप स्टिफ रहने की वजह से, हार्ड रहने की वजह से लॉन्ग कास्टिंग उतना ही होता है। और बाकी ये रॉड ये रॉड देख सकते हैं <laughs> कितना फ्लेक्सिबल है, तो यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये रॉड्स जो है ये बहुत फ़ायदेमंद होते हैं, जो आपका ल्योर लॉन्ग कास्टिंग करते हैं, बहुत मदद करते हैं लॉन्ग कास्टिंग में, खासकर ये वाले टिप्स। लेकिन जैसे मैं बताते रहता हूँ, ये खासकर जो सीख चुके हैं, खेल चुके हैं, आप रेगुलर उसमें कर रहे हैं, तभी जाके ये चला पाएंगे। अभी आप सीख रहे हैं हेवी शॉट्स मार के या तो कुछ खींच के लिफ्ट करके आप लोग इसको तोड़ लेते हैं। तो इसके फ़ायदे नुकसान नेक्स्ट बताऊंगा, पहले इसका फिनिश कर लेते हैं। तो ये हो गया <clears throat> salt armour. तो ये Deadlift, तो इस पे मैं Deadlift करने वाला हूँ चार किलो, चार किलो का Deadlift. तो यहाँ पे देख सकते हैं, तो ये हो गया फोर किलो। फोर किलो का Deadlift जैसे मैं बताया था, इसमें दस किलो, दस किलो का भी मैं Deadlift कर सकता हूँ, लेकिन जैसे मैं बताया स्टोर हाइट नहीं है तो उसका मैं रिस्क नहीं लूँगा। तो ये चार किलो का Deadlift है, तो यहाँ पे देख सकते हैं ये हो गया Deadlift. तो फोर किलो नहीं, जैसे मैं बताया था टेन किलो, टेन किलो ये रॉड पे मैं आराम से कर सकता हूँ। और इसका फ़ायदा नुकसान Deadlift में क्या होता है ये भी बताता हूँ। अभी मैं यहाँ पे इसको लिफ्ट किया हूँ, तो समझ लीजिए मैं लिफ्ट कर लिया, ये तो शेक नहीं हो रहा है, लेकिन हमारा जो लाइव फिश जो होता है कभी कभार शेक हो जाता है। वो शेक के समय में आप अगर ऐसे फिश को पकड़ते हैं तो रॉड कट होने का चांसेस है, क्योंकि स्नेक हेड जो फड़फड़ाती है वो बहुत मजबूत से फड़फड़ाती है, तो उस समय आपका रॉड टूटता है। क्योंकि मैं बहुत बार फोटोज़ देखता हूँ जो ग्रुप्स में शेयर करते हैं, कैसे शेयर करते हैं, ऐसे मच्छी को रॉड्स में उठा के फ़ोटो शेयर करते हैं, आपको मज़ा आता है, लेकिन मज़े के पीछे एक पॉइंट भी होता है, वो हमें समझना है। तो कभी भी अपना रॉड फिश लिफ्ट मत करिए। इसका काम क्या है, फाइट करना, टारगेट आपका पूरा करना और मछली के साथ मज़े लेना, इसका फ़ायदा ये काम होता है रॉड का। बाकी आप इस पर लिफ्ट करके वगैरह नहीं कर सकते हैं। बस हम बताते हैं यहाँ पे रॉड का स्ट्रेंथ, वेट करके, वेट करके और वो मरोड़ के, वो सब हम बताते हैं, वो क्या बोलते हैं, एक आपको जानकारी मिल सके बोल के हम वो videos बनाते हैं। <clears throat> और बाकी Deadlift तो देख चुके आप, तो सॉल्ट आर्मर ये तो फेमस रॉड है, फिर भी बहुत लोग ये videos देखे हैं, बहुत लोग नहीं देखे हैं। तो मेरे चैनल में जो लोग हैं शायद दूसरे चैनल्स में नहीं होंगे, वहाँ पे नहीं देखे होंगे, तो आपके लिए एक वीडियो देखने के लिए मिल गया, तो चलिए बढ़िया है। और बाकी थंब लाइन, और थंब लाइन मैं यहाँ पे ड्रैग, ड्रैग कैपेसिटी क्यों कंपनी इतना दिया है, क्यों इतना नहीं आ रहा है, तो इसका मैं फ़ायदा बताता हूँ। तो ड्रैग कैपेसिटी आ, <clears throat> आप ये जो कास्टिंग करते हैं, कास्टिंग करने के बाद मच्छी लग जाती है, लग जाती है ज़्यादातर आपको यहाँ थंब लाइन, ये थंब लाइन पे अपना ड्रैग कंट्रोल करना रहता है। तो कैसे थंब लाइन पे हम कंट्रोल करेंगे, बहुत लोग का सवाल रहता है अभी मच्छी लग गया, ओके अभी मच्छी लग गया तो हमें इसे खींचना है, अच्छी बात है, उसे खींचना ही है। जब हुकअप हो जाता है तो उसको खींचना ही है, ना कि उसको छोड़ना है। तो हुकअप होने के बाद, हुकअप होने के बाद ड्रैग कैपेसिटी काफ़ी नहीं है, काफ़ी नहीं है, बहुत लोग बोलते हैं। तो ड्रैग निकलने की वजह, वजह मैं इसमें बताऊंगा, बाकी ड्रैग कंट्रोल करने की टेक्निक यहाँ पे बोल के देता हूँ। तो ड्रैग कंट्रोल करने की टेक्निक जो है पूरा अपने थंब पे होता है, आपके थंब पे पूरा कंट्रोल होता है, ना कि आपके पूरे रील पे, क्योंकि इसके शॉफ्ट्स बहुत छोटे-छोटे आते हैं। चलिए एक ब्रांडेड रील है, अभी एक ब्रांडेड रील है तो इसके गियर्स जो आते हैं ब्रास के आते हैं, ब्रास के हाई क्वालिटी के होते हैं, तो इतने आसान से इसका ड्रैग वगैरह कुछ लूज नहीं होगा। तो मैं ये बता रहा हूँ, ये टेक्निक मैं किसको बता रहा हूँ, बिगिनर्स को, जो कम प्राइस के रील्स लेते हैं, कम प्राइस के रील्स चलाते हैं, उनके लिए ये टेक्निक है। बाकी मैं भी खुद हम यूज़ करते हैं ये टी सी हाई ब्रांड में, तो सबको इफेक्ट नहीं होता है हाई ब्रांड के लेके यूज़ करना, तो उसीलिए मैं इस पर कंपेयर नहीं कर रहा हूँ। बाकी मैं बिगिनर्स के लिए बता रहा हूँ क्या करना है आपको। तो <clears throat> जब फिश फाइट कर रही है तो आप फिश वहाँ पे वो क्या कर रही है, खेल रही है, आप यहाँ पे डाल के घुमाते रहते हैं, घुमाते रहते हैं, तो क्या होता है वो फाइट के वजह से आपके वो वॉशर्स, वॉशर्स घटना चालू हो जाते हैं। तो वो कभी भी मत करिए। जब आप फिश हुकअप हो गया तो इसे क्या करना है, फिश हुकअप हो गया अभी यहाँ पे तो आप देख सकते हैं मच्छी, मच्छी जब लग गई है तो आपको रिट्रीव, रिट्रीव कब करना है, ये थंब, ये थंब यहाँ पे प्रेस करके लिफ्ट करना है, लिफ्ट करना है, पुशअप करना है, अपने आगे फिश को लाना है। फिर रॉड आप जब नीचे छोड़ते हैं तो आप रिट्रीव करना है। तो ये करना है, क्या करना है, जब लिफ्ट करते हैं फिश को आगे लेना है बस, ओके। तो सॉरी <clears throat> ओके, अच्छा, तो क्या करना है हमें, फिश को, फिश को क्या करना है, ऐसे आगे लेना है, मीन्स आगे खींचना है। आगे खींच के जब अपना रॉड छोड़ते हैं तो रॉड छोड़ते समय रिट्रीव करना है। तो क्या होता है, फिश आगे आती है, जब अपना रॉड नीचे छोड़ते हैं तो आप रील टाइट करते हैं, तो लाइन क्या होता है, लूज होता है और लाइन फिलअप हो जाता है। तो इसमें आपका ड्रैग्स बहुत जल्द ख़राब होने के चांसेस बहुत कम रहते हैं। तो ये मेंटेन कीजिए। बाकी सही हो जाएगा। बस ये जैसे मैं बताया, जो कम प्राइस के रील्स आते हैं उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। बाकी ब्रांड रील्स ब्रांड रील्स में खासकर ऐसे करने की ज़रूरत भी नहीं है आपको। फिशअप लग गया, ब्रांड रील्स पे आप वैसे ही रिट्रीव करके निकाल सकते हैं, या तो ये टेक्निक भी यूज़ करके निकाल सकते हैं। चॉइस आपका है। बाकी बिगनर्स के लिए सबसे बेहतरीन दो पॉइंट है वो। तो उसके बाद <clears throat> उसके बाद आता है ये वाला रॉड, मीन्स एक अनब्रांड अनब्रांड जो हमारे भाई लोग जो कम प्राइस में एक बजट में सीखना चाह रहे हैं या तो <clears throat> चलाना चाह रहे हैं, तो आपके लिए ये वाला फ़ायदेमंद है। जो चाइनीज़ चाइनीज़ ब्रांड का रील है, जो अभी नहीं, सिक्स इयर्स सिक्स ईयर पहले, उससे आगे बोल सकता हूँ, ये वाला रील मैं मंगवाया था अली एक्सप्रेस में। तो यहाँ पे देख सकते हैं ट्रिगर ट्रिगर कुछ ब्रांड है, लेकिन बहुत अच्छा रील है, जो सिक्स टाइगेक्स कुछ नाम है, मुझे पढ़ना नहीं आ रहा है, लेकिन बहुत फ़ायदेमंद है, बहुत मुझे साथ दिया। सिक्स ईयर के ऊपर हो गया, सिक्स सेवन ईयर्स ऑलमोस्ट हो रहा है, लेकिन अभी तक ये रील को अभी तक मैं कुछ नहीं किया, जैसे लिया वैसे ही तभी से भी चला के आ रहा हूँ, लेकिन बेहतरीन रील है। मैं उसी लिए बोलता हूँ कभी कभार चाइनीज़ प्रोडक्ट जो है बहुत साथ आ जाते हैं, प्राइस भी कम होता है और साथ भी आ जाते हैं। लेकिन चलिए इसको मैं बहुत बार कोशिश किया ला सकूँ, लेकिन वो कंपनी से सपोर्ट नहीं मिल रहा है। देखते हैं, अभी एक हमें डीलर मिले, मैं कोशिश करूँगा ये रील लाने के लिए ज़रूर, क्योंकि डीलर मिले हैं तो ऑलमोस्ट हो जाएगा। तो इसका फ़ायदा नुकसान, जैसे मैं कॉस्टिंग कॉस्टिंग का डिस्टेंस बताया, तो इस पे ये रॉड पे अनब्रांड है, तो यहाँ पे आपको lure weight, casting weight, rod का डिटेल्स वगैरह कुछ नहीं मिलेगा, खासकर अनब्रांड्स पे। अनब्रांड पे ऐसे कुछ नहीं आता है, आता भी है तो पूरा गलत आता है। जैसे मैं बताता हूँ ना, वहाँ पे 100 ग्राम भी वो रॉड कास्ट नहीं करेगा, लेकिन 200 ग्राम कास्टिंग वेट दे देता है। तो ऐसे क्या है, तो उसीलिए बोलते हैं जो ट्रस्टेड, ट्रस्टेड मीन्स अपने फ्रेंड सर्कल में, फ्रेंड सर्कल में जो भी जो भी रॉड्स यूज़ कर रहे हैं आप लोगों के दोस्तों में, जो उन्हें वो लोग यूज़ कर रहे हैं अच्छा है बता रहे हैं, तभी जाके वो खरीदिए। मैं सेलर हूँ, मैं कुछ भी ला सकता हूँ, कुछ भी सेल कर सकता हूँ, लेकिन आप लोग को क्या करना है, ट्रस्टेड अपने दोस्तों में, दोस्तों में या तो जो मैं खुद यहाँ पे बताता हूँ ये ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं, मेरे पे यकीन भी कर सकते हैं नहीं भी कर सकते। मैं फिफ्टी फिफ्टी बोलता हूँ क्योंकि मैं सेलर हूँ, तो पूरा मैं पूरा क्या बोलते हैं ए टू जेड मैं वो ये भी नहीं कर सकता, लेकिन लाना मेरा काम है, बता के देना भी मेरा काम है। जितना हो सकता है अपने फ्रेंड सर्कल में पूछ के पूछताछ करके जो अच्छा है वो लेने की कोशिश करिए। बस मैं इतना ही बोलूँगा, क्योंकि मेरे पास शायद नहीं होगा, आप दूसरे जगह भी ले रहे हैं तो आपको जानकारी रहनी है वो रॉड अच्छा है या नहीं है, क्योंकि हर कोई भी मेरे से ही ख़रीदता नहीं है, क्योंकि हर कोई ब्रांड का मेरे पास ही नहीं रहता है। तो ये सब बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं, तो सोच समझ के लेना आपको है। और बाकी ड्रैग, और अभी आजकल बहुत सारे कंप्लेंट्स आते हैं, आ, रील तो ले लेते हैं लेकिन बेचारे जो उनको पता ही नहीं है कैसे लाइन फिल करे और ड्रैग कैपेसिटी किस किस चीज़ों से वो मशीन में वो ग्रिप पाता है, मीन्स वो टेक्निक्स पता नहीं रहता। तो चलिए आज एक दो तीन पॉइंट जो मुझे रेगुलर कंप्लेंट्स आते हैं, तो सीधे रील ले लेते हैं, लाइन फिलअप कर देते हैं, फिलअप कर देते हैं, लेकिन वहाँ पे नॉट सही नहीं मारते हैं आप। नॉट आपको टाइट मारना है, जो स्पूल है तो टाइट मारना है। तो बहुत सारे मैं videos देखा हूँ जो यूट्यूबर्स क्या करते हैं, आ, लाइन ले लेते हैं, किसी को आगे खड़ा देते हैं, आ, यहाँ पे नॉट भी सही से नहीं मारते, प्लस वो लूज लाइन घुमा के चढ़ा देते हैं बस, क्योंकि वहाँ पे पूरा सहूलत उनको भी नहीं होती है। लेकिन क्या करें, जो मैं बोलता हूँ ना, सही जानकारी आगे देंगे तभी जाके सब लोग उसको फॉलो अप करेंगे। तो back to back back to back वो कंप्लेंट्स प्लस वो क्या बोलते हैं, एक इसके सगा हो जाता है, मतलब वो कुछ याद नहीं आ रहा है, तो बोलते हैं ना, एक खड्डे में गिर गया तो साथ में लेके सबको खड्डे में गिराते रहेगा वो, तो ऐसे नहीं होना है। तो इसीलिए मैं बताता हूँ, ड्रैग ड्रैग कब नहीं पकड़ता है, तो यहाँ पे मैं बताता हूँ। तो ये हो गया आपका ये लाइन, तो अभी मैं बताता हूँ ड्रैग आपका कब नहीं पकड़ता है। जब आप वो लाइन <clears throat> लाइन अंदर पे नॉट टाइट से मारते हैं, टाइट से मार के उसको नॉट डालते हैं, तब वो स्पूल स्पूल को टाइट से पकड़ता है, तभी वो ड्रैग काम करता है। अभी मैं ऐसे ही चुप के ड्रैग लूज कर लेता हूँ, लूज करके आपको बताता हूँ। तो ये क्या हो गया, ड्रैग मैं लूज कर लिया। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लाइन पूरा फिलअप कर लिए, लाइन टाइट से मार लिए, ड्रैग भी आपका नॉट भी सही है, लेकिन रिट्रीव करते खींचते समय आप कितना भी टाइट कर लो ड्रैग ऐसे आता है। क्यों आता है? क्योंकि आप वो <clears throat> क्या बोलते हैं, वजह है जब वो नॉट सही से वहाँ पे स्पूल पे नहीं पकड़ता है तो ऐसे होता है। तो इसे मैं बताता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं, अगर मैं रिट्रीव भी कर रहा हूँ तो रिट्रीव भी करूँगा तो यहाँ पे ये ड्रैग काम नहीं करेगा। तो ये ड्रैग काम नहीं करने की वजह वो जो नॉट आप स्टार्टिंग नॉट डालते हैं स्पूल में, वो अंदर में स्लिप हो रहा है, लेकिन हमें पता चलता है यहाँ टॉप में लाइन घूम रहा है लेकिन मछली नहीं आ रही है, ये हमारे माइंड में होता है। लेकिन कनेक्शन कनेक्शन यहाँ से होता है, ये मेन लाइन यहाँ से, लाइन तो ऊपर फुल है, आपको लग रहा है कि ड्रैग सही पूरा सही किया हूँ, ड्रैग नहीं पकड़ रहा है, तो यहाँ पे आपको सही दिखता है। लेकिन मेन जो काम होता है ये वाला, ये वाला जो गियर स्टार नॉब जो है, जब आप इसको टाइट करते हैं तब इसका मेन पता चलता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, अभी मैं इसको जितना भी टाइट पकड़ूं, <laughs> जितना भी टाइट पकड़ूं ये आएगा, जितना भी मैं टाइट पकड़ लूँ लाइन फिल होगा, क्योंकि इसका फंक्शन काम स्टार्ट हो गया सही करना। जब आपका स्पूल और नॉट ये दोनों नहीं पकड़ते हैं तभी वो ड्रैग आपका काम नहीं करता है। तो इसे क्या करना है, नॉट आप सही से मारना है, लाइन जो फिल करते हैं टाइट से फिल करना है। एक तो लाइन सबसे ज़्यादा समझ लीजिए 80-70 मीटर लाइन पकड़ रहा है, आप टाइट से लाइन फिल करते हैं तो और 100 metre sorry 10-15 metre extra line पकड़ेगा, क्योंकि टाइट के वजह से। और आपको बर्डनेस, बर्डनेस का बताता हूँ, तो बर्डनेस पड़ने के भी को बहुत कम चांसेस होते हैं, क्योंकि लाइन टाइट से फिलअप होता है, तो उस वजह से बर्डनेस उतना आसान से नहीं पड़ता है। और <clears throat> बहुत लोग बोलते हैं कि बर्डनेस, बर्डनेस बहुत आता है कास्टिंग के समय, तो उसका वजह यह है, तो यहाँ पे देख सकते हैं ये फ्रॉग लो, तो सडनली तो इतना स्पीड से, इतना स्पीड से अगर आपका फ्रॉग, इतना स्पीड से अगर आपका फ्रॉग गिरता है तो यहाँ पे मैग्नेटिक प्लस टेंशन नॉब ये फ्री है, तो इस वजह से आपका वो बर्डनेस पड़ने का चांसेस आता है। तो <clears throat> बाकी ओके, अच्छा ओके <clears throat> ठीक है। तो बर्डनेस पड़ने की वजह तो ये होता है। तो इतना स्पीड से अगर फ्रॉग गिर रहा है, जब आप वो थंब ये कर रहे हैं, ड्रैग कास्टिंग के लिए अपना थंब प्रेस कर रहे हैं, तो इतना स्पीड से फ्रॉग गिर रहा है, तब आपका बर्डनेस ज़्यादा आने की चांसेस होती है। और यहाँ पे देख सकते हैं, अभी मैं इसको टाइट करता हूँ तो ये हो गया सिंपल सा, ये, ये भी स्पीड है, तो इसको और थोड़ा टाइट कर लेंगे तो ओके, तो ये देख सकते हैं। तो ये वाला जो टाइट है, ये वाला जो टाइट है, ये बिगनर्स के लिए सही है, जो बर्डनेस नहीं आना चाह रहे हैं तब आपको इस तरह ऐसे थोड़ा भी ये करते हैं तो ऐसे गिरना है। तो ये क्या होता है, कास्टिंग, लॉन्ग कास्टिंग थोड़ा कम करता है, लेकिन बर्डनेस इसमें नहीं आएगा क्योंकि वो टाइट होने की वजह से, क्योंकि ये मैग्नेटिक और मैग्नेटिक जो है मैक्स या तो सिक्स, सिक्स फाइव इतने में रख के आप मैग्नेटिक ये यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि मैग्नेटिक जो है हर रील में अलग-अलग आता है।
बहुत सारे सिस्टम से आता है, कोई अंदर से मैग्नेटिक गियर्स होते हैं और ऊपर से गियर्स होते हैं। तो मैग्नेटिक के बारे में हम ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे और कंफ्यूज भी नहीं करेंगे। बस हम यहाँ पे सबसे आसान है अपना tension knob, tension knob use करना है हर ल्योर पे। अभी अभी मैं 18 ग्राम का ल्योर यूज़ कर रहा हूँ, तो अभी मैं सडनली थोड़ा लॉन्ग, थोड़ा दूरी पे मुझे एक हरकत दिखा, मछली जो खेल रही है हरकत दिखा, तो मैं क्या करता हूँ, सडनली फ्रॉक चेंज करता हूँ, 25 ग्राम का फ्रॉक डालता हूँ। तो ये हरकत के बीच में ये होता है क्या, अपना दिमाग वहाँ पे रहता है, तो हम वही ल्योर सेटिंग पे इसको उठा के डाल देते हैं, तब वो बढ़ने आएगा 100%। तो इसे क्या करना है, अपना ल्योर जब आप चेंज किए तो अपना सेटिंग्स भी आपको चेंज करना है। तो सेटिंग्स, तो जब आप सेटिंग करते हैं तो ये होता है मेन टेंशन नॉब। तो ये टेंशन नॉब मेन आपको देखिए, बस मैं थोड़ा सा यहाँ पे देख सकते हैं, मैं थोड़ा सा लूज किया तो ये देख सकते हैं, ये होता है बढ़ने पड़ने का चांसेस, क्योंकि मैं थोड़ा सा टेंशन नॉब लूज किया तो यहाँ पे बढ़ने पड़ना स्टार्ट हो गया। तो यही बोलता हूँ, बस ये आपको टेंशन नॉब पूरा हमारा रील का यहाँ होता है सिस्टम जो कंट्रोल कर सकते हैं। तो अभी मैं थोड़ा टाइट कर लिया तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी ये क्या हो रहा है, खोलने के बाद धीरे धीरे आ रहा है। इसमें कॉस्टिंग थोड़ा कम होता है, जो बिगनर्स हैं उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ऐसे नहीं कि आप पूरा टाइट करके खेले, ऐसे भी नहीं है। जैसे मैं बताया थोड़ा मीन्स अभी ये देखिए, ओके ओके स्पीड हो गया। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इसको हल्के से ऐसे टिच करता हूँ, ओके। तो अभी मैं ऐसे टिच करता हूँ तो वो निकलना है। तो यहाँ देख सकते हैं लेंथ, तो थोड़ा भी मैं टिच कर रहा हूँ वो आगे से आ रहा है। तो ये बहुत बेहतरीन होता है सेटिंग्स बिगनर्स के लिए। ये सेटिंग्स पे आप खेलिए, कुछ नहीं होगा। और बाकी ध्यान रखिए, जब आप वो लॉक खोलते हैं सडनली फ्रॉग नीचे नहीं गिरना है, तो जब वो बेरिंग्स वगैरह सब फुल फ्री हो जाते हैं तभी बढ़ने से आता है। और बाकी ड्रैग, ड्रैग बहुत लोग ड्रैग <clears throat> बताते हैं क्योंकि पता नहीं रहता है। जब ड्रैग आप अपने तरफ, अपने तरफ जब ये करते हैं, ऐसे करते हैं तो ड्रैग लूज होता है। आगे तरफ, रॉड के तरफ, इस साइड में अगर आप ड्रैग टाइट करते हैं तो ये ड्रैग टाइट होता है। तो ये भी बहुत लोग को पता नहीं है, तो समझ जाइए, अपने तरफ करेंगे ड्रैग थोड़ा कम होते जाता है, आगे करते जाएंगे तो बढ़ते जाता है। तो यही से ये ड्रैग सेटिंग है। और बाकी <clears throat> जैसे मैं बताया था, ले फिश फाइट करते समय थोड़ा ध्यान रखिए, अपना थंब लाइन सबसे ज़्यादा आपको यूज़ करना है। ये बहुत फ़ायदेमंद है। जो चाइनीज़ रील है, जो भी कम बजट के रील्स है, वो थोड़ा आपको लाइफ आते हैं। तो इसमें <clears throat> ऑलमोस्ट ये हो गया। और स्पूलिंग स्पूलिंग का भी बताता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं स्पूलिंग, ये जानबूझकर हमने फिल किया है बताने के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लाइन कम पकड़ा है तो यहाँ पे ज़्यादा पकड़ा है। तो इसकी वजह क्या है, जब आप लाइन फिल करते हैं, फिल करते हैं तो आपको स्पूल स्पूल टेस्ट करना है, स्पूल शेक हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर स्पूल शेक होता है, शेक होता है तब जाके लाइन अप डाउन इधर उधर हो जाता है। तो लाइन फिल करते समय अपना tension knob, tension knob tight करना है, टाइट करना है, टाइट करके स्पूल आपको टेस्ट करना है, हिल रहा है नहीं हिल रहा है। अगर नहीं हिल रहा है तो अपना लाइन फिल कर सकते हैं, तब आपको अप एंड डाउन लाइन वो फिलअप सही से बैठेगा। जब स्पूल हिलता है तो लाइन वो इधर उधर हो जाता है, एक साइड फुल एक साइड कम फिल होना चांसेस हो जाते हैं। तो ये एक पॉइंट है, <clears throat> ये याद रखिए। अगर समझ में नहीं आ रहा है थोड़ा पीछे जाइए, फिर फॉरवर्ड कीजिए, देखिए, और एक से दो बार देखिए, आपको शायद समझ में आ जाए। और हो सके तो अपने फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि मैं खासकर हर एक पॉइंट बताने की कोशिश करता हूँ। और डीपली जाएंगे तो बहुत कुछ है, तो हम डीपली नहीं जाएंगे, जितना ज़रूरत है, जो प्रॉब्लम्स मुझे रोज़ रोज़ आते हैं, बताते हैं प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, तो उतने ही प्रॉब्लम्स में आपको बता के दे रहा हूँ। तो इसमें और कुछ जानकारी चाहिए आप लोग कमेंट कर सकते हैं, ज़रूर उसका वीडियो अगला वीडियो ज़रूर करेंगे। और स्पिनिंग और baitcasting ये दोनों में अंतर क्या है, बहुत लोग पूछते हैं। तो अभी वैसे तो प्रोडक्ट्स का कुछ वीडियो आने वाला तो नहीं है थोड़े दिन, तो अभी इसके बाद इसी पे हम काम करेंगे। तो इसी पे काम करेंगे, शायद मेरे भाई फिफ्टी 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 ड्रॉप हो जाएंगे, जो मेरे रेगुलर्स videos देखते थे शायद फिफ्टी फिफ्टी ड्रॉप हो जाएंगे, क्योंकि पता है, क्योंकि आपको बहुत लोग प्रोडक्ट प्रोडक्ट देखना है, सिर्फ प्राइसिंग देखना है, या तो क्या नया लाया है ये वो देखना है, कुछ ना कुछ रहता है माइंड में। लेकिन ये सब बहुत फ़ायदेमंद है, जो जानते हैं आप और थोड़ा मुझे सिखाने की कोशिश करिए, कमेंट्स करिए, उससे मुझे बहुत फ़ायदा होता है। और जो नहीं जानते हैं वीडियो पूरा देखिए और अपने फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करिए, ताकि उनको भी वो एक पॉइंट मिल सके। तो नेक्स्ट वीडियो देखते हैं, नेक्स्ट वीडियो क्या होने वाला है। नेक्स्ट वीडियो होना है, होने वाला है स्पिनिंग और baitcasting, रॉड और रील दोनों का अंतर और दोनों दोनों का क्या डिफरेंस होता है, तो ये नेक्स्ट वीडियो में मैं दोनों क्लियरली एक्सप्लेन करने वाला हूँ। और जितना मुझे पता है उतना ही बताऊंगा, याद रहे, क्योंकि वहाँ पे एक्स्ट्रा कमेंट्स मत कीजिए, क्योंकि जितना मैं जानता हूँ उतना ही मैं शेयर करता हूँ, उससे ज़्यादा मैं आगे जाता नहीं हूँ। तो चलिए बढ़िया है। आ, शायद बहुत लोग को इससे फ़ायदा भी हुआ, बहुत लोग को पता है, कुछ भी चलेगा। तो ये हो गया <clears throat> baitcasting का थोड़ा डिटेल्स। और हमारा सॉल्ट आर्मर जो एक बॉक्स रॉड्स बचा हुआ था तो उसे निकाल चुके हैं। कल किसको भी ज़रूरत है कल से आप उसका बुकिंग स्टार्ट कर सकते हैं। और बहुत बहुत शुक्रिया सभी भाइयों का जो इतना लाइक और सपोर्ट कर रहे हैं। और बैक साइड देख रहे होंगे शायद ऑलमोस्ट स्टॉक ख़त्म होते आ रहा है। जब तक स्टॉक है जितना जल्द होता है थोड़ा थोड़ा जल्दी निकाल लीजिए, क्योंकि स्टॉक सब ख़त्म होने वाला है। और बाकी ऑफ़र ऑफ़र का जो वीडियो, जो एक्स्ट्रा गिफ्ट जो हम दे रहे हैं, तो शायद अभी एक सिक्स डेज़ बचा हुआ है, उसके बाद दूसरा ऑफ़र हम सोचेंगे क्या देने वाले हैं। और आप भी थोड़ा राय दे सकते हैं हमें क्या दे सके, कैसे दे सके और क्या कर सके। कुछ भी आपका भी एक माइंड होता है, आपको भी एक पता रहता कुछ ना कुछ। क्योंकि मैं जैसे बोलता हूँ, मेरा सोच आपका नहीं है, आपका सोच उनका नहीं है, उनका सोच इनका नहीं है, हर किसी का सोच अलग अलग होता है। तो सबसे सीखना है, तो मुझे भी सबसे सीखना है क्या करना है अगले वीडियो में। तो ये तो कंफर्म है, उसके बाद छः दिन के बाद कौन सा ऑफ़र लेके आऊँ। और टेन के का तो वो छोड़ दीजिए, वो भूल जाइए, फोर्टी के तक उसे याद भी मत कीजिए। बाकी दूसरा कुछ टेक्निक बताइए जो मैं कर सकूँ, ये करेंगे। और बस आज के लिए इतना ही। और बहुत बहुत शुक्रिया सभी भाइयों का जो इतना लाइक और सपोर्ट कर रहे हैं। हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए, इंशाल्लाह अच्छे से अच्छा प्रोडक्ट ला के देने की हर बार कोशिश रहेगी। शुक्रिया।